किसान भाइयों नमस्कार। मैं राजू राम राठौड़, जोधपुर, राजस्थान से। आज आपको मैं दिखा रहा हूँ एक ऐसा उत्पाद जो हर कोई कचरा समझता है, बाहर फेंक देता है, जो बाहर फेंकने के बाद मच्छर पैदा हो जाते हैं, उसके बाद कई तरह की बीमारियाँ फिर वही अपने जीवन में हो जाती है। और सावधानी व समय पर इलाज न मिलने से कई बड़ी घातक बीमारी का भी रूप ले लेती है। तो उन उत्पादों का समावेश करके, यानी कि जो घर के अंदर से, आसपास से, आँगन से, जो रसोई से, जो किचन से जो वेस्ट निकलता है, उन सारे वेस्ट को आज मैं इकट्ठा करके एक इस 50 लीटर के बैरल में डालकर कई दिनों से एंजाइम बना रहा हूँ, जिसका ताज़ा रूप आज इस तरह है। आज घर में विशेष प्रोग्राम के साथ कुछ मेहमान लोग आए थे, उन्होंने इस पूरी यूनिट को देखा जो मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ दूर तक। फिर भी यहाँ से आठ बैरल साइड में रख दिए गए हैं, खाली जो हो गए थे। अब फिर से आगे आने वाली फसल के लिए हम एडवांस तैयारी कर रहे हैं कि फसल लगाते समय हमें थोड़ा समय भी मिले, किसान मित्रों को सहयोग करने में भी समय मिले। इसको ध्यान में रखते हुए एडवांस में समय से पहले उत्पाद बना रहे हैं। और इस बैरल में जो आप देख रहे हैं, यह है अपने ही घर का सारा किचन वेस्ट। जो भी बाज़ार से सब्ज़ी, फ्रूट, फल, घर का जो भी कचरा, साफ सफाई का कचरा, जो भी सब्जियां, मिर्च, देखिए कुछ पड़ी आपको दिख रही है इसमें, ग्वारफली, पपीता, एलोवेरा, सहजन, सोयाबीन, मटर के छिलके, मिर्ची के छिलके, टमाटर के छिलके, गोभी के छिलके, गोभी के पत्ते, सलजम के पत्ते, यानी कि हर रोज़ सुबह शाम जो खाना बनता है, जो सब्जी के अंश कुछ बच जाते हैं जिसको किसान मित्र बाहर डाल देते हैं, उनको बाहर न डाल के यहाँ स्टॉक करके इसको समावेश किया है और आज बना दिया है मैंने गारबेजीयम एंजाइम।
इसका कुछ विशेष रंग इस तरह से दिख रहा है। इसको हर पाँच दिन छः दिन तक रखने के बाद रोज़ डंडे से हिलाता हूँ, पर कुछ विशेष इस तरह से बना है। इसका रंग एकदम ऊपर से जो आया है वो एकदम सफ़ेद कलर का आ चुका है और भी इसमें कई तरह की फंगस आ चुकी है। और आज इसमें नई सब्जी, नई सब्जियों के आगे पीछे के जो किनारी थी वो तोड़ के इसके अंदर डाल दी गई है। धनिया के पत्ते, मिर्ची है, गवार फली के कुछ नए अंश इसके अंदर आप देख रहे हैं। यह एंजाइम किसी भी फसल के लिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही असरकारक परिणाम देने वाला होता है। इसके साथ जो एक दूसरा बैरल यहाँ रखा है, इसके अंदर पंच मिट्टी चार्जर का घोल जो बनाया था, पाँच दिन बिना हिलाए रखने के बाद आज इसके ऊपर ऐसी सफ़ेद रंग की जो परत आई है, ये भी अब बनके तैयार हो चुका है। ये जो बैरल एडवांस में हम जो तैयार किए हैं तीन, तीनों एक साथ दिखा देता हूँ। ये तीनों बैरल जो रखे हैं, इन तीनों बैरलों में वो उत्पाद बना के रख लिए हैं जो लंबे समय तक रखने के बाद ख़राब नहीं होते। वो फसल के लिए, आने वाली फसल के लिए बहुत ही अच्छा जैविक उत्पाद रहेगा। किसान साथियों, अगर आपको रसायन मुक्त होना है तो सबसे पहले आपको दृढ़ संकल्प लेना है। उसके बाद दूसरा दृढ़ संकल्प लेना है, वो है वेस्ट डिकम्पोजर आधारित खेती। मैं आपको पिछले अनुभवों के हिसाब से गारंटी के साथ कहता हूँ, अगर आप वेस्ट डिकम्पोजर के साथ कैसे भी मिट्टी को बदलना चाहते हैं, कैसा भी पानी है, चाहे कितना भी फ्लोराइड वाला पानी है, चाहे कितना भी आपने अंधाधुंध अति आवश्यक न मानते हुए भी आपने जो रसायन इस्तेमाल किया है उसका भी तोड़ है वेस्ट डिकम्पोजर। आप इसके साथ सारे सारे न्यूट्रिएंट एंजाइम बनाएं और आपकी फसल जो भी है उसे रोग मुक्त, रसायन मुक्त व ज़मीन को उपजाऊ बनाने के लिए इन उत्पादों का सहारा लें। मैं धन्यवाद देता हूं कृष्ण चंद्रा जी को, जिन्होंने एक ऐसा उत्पाद तैयार किया। इससे पहले किसान इन चीज़ों को बनाने से अनभिज्ञ थे, पर जो वेस्ट डिकम्पोजर के ईजाद होने के बाद उन सभी वस्तुओं का इसके अंदर समावेश किया जा सकता है जिसको व्यर्थ में बाहर डाल दिया जाता है।
आज ये एंजाइम बनके तैयार हो चुका है। अब इसके अंदर फसल लगने तक इसके बीच जो भी घर का किचन वेस्ट और निकलेगा, इसके अंदर और डाल दिया जाएगा। समय रहते जब फसल के ऊपर छिड़काव करना होगा, आवश्यकता अनुसार पतली पत्ती और चौड़ी पत्ती पर विशेष ध्यान रखकर इसका स्प्रे किया जाएगा। आप सभी से यही आशा व अपेक्षा करता हूँ कि आप भी कुछ नए नए तौर तरीके अपनाकर अपने आप को रसायन मुक्त, रोग मुक्त करने के लिए काम कर रहे होंगे। इसी आशा के साथ मैं आप सभी को कहता हूँ, किसानों रसायन छोड़ो, तुम मुझे खेत दो, मैं तुम्हें रसायन से मुक्ति दूंगा। धन्यवाद।